आइये सुनते हैं संगीता झा जी की कहानी, मामी दादी। दादी और साथ में मामी दोनों एक साथ सोचकर भी अजीब सा लगता है। मामी और नानी का संगम तो लोगों ने सुना है, लेकिन मुन्नी की एक प्यारी मामी दादी थी। मामी इसलिए कि वो बाबूजी के दूर के रिश्ते की मामी थी, सो मुन्नी भी उन्हें मामी बोलने लगी, लेकिन बाबूजी के डांटने पर उन्हें मामी दादी बोलने लगी। वो बिल्कुल शिवानी की कहानियों की नायिका की तरह गोरी, उठी हुई नाक, अनार के दानों की तरह दांत, गालों में पड़ते डिम्पल और ना जाने क्या क्या। ये तो तब का विवरण है जब मुन्नी उनसे पहली बार मिली। उस समय भी उसकी दादी मामी की उम्र लगभग सत्तर रही होगी और मुन्नी की बारह। जब मुन्नी पर जवानी का रंग चढ़ रहा था तो चेहरे का रख रखाव करते करते थक जाती थी। तब वो सोचा करती थी कि काश वो भी दादी मामी की तरह होती। इतना कम और धीरे बोलती कि उनकी आवाज़ सुनने के लिए कानों को पैना करना पड़ता था। लेकिन हरदम किसी न किसी काम में लगी रहती थी। मुन्नी ने उनका दूसरा नाम बिजी बी यानी मधुमक्खी भी रखा था। ये दादी नानी की शादी बनारस के किसी बड़े पंडित परिवार के बेटे से हुई थी। जब वो पेट से थी तभी पंडित जी घर छोड़कर चले गए। लोगों को कहते सुना था कि उनके पति तो संन्यासी थे, पिता ने ज़बरदस्ती विवाह करा दिया। पुत्र को घर संसार की ओर मोड़ने के लिए चुनकर अप्सरा लाए थे, लेकिन पत्नी का सौंदर्य और सीता जैसा आचरण भी पति को बांध नहीं पाया। अपने तीनों भाइयों की इकलौती बहन अपने पेट में विवाह की निशानी लेकर वापस लौट आई। दादी मामी के पिता और ससुर ने आपस में विचार विमर्श करके शहर में उनके लिए दो घर बनवा दिए। एक में रहती थी और दूसरे को किराए पर दिया था। पास के गांव में दस बीघा ज़मीन थी जो पिता ने बेटी को दे दी। भाई बहन को बहुत प्यार करते थे, लेकिन दादी मामी किसी के पास नहीं रहना चाहती थी। ये सब मुन्नी ने सिर्फ सुना था, क्योंकि उनकी मुलाकात ही तब हुई थी जब दादी नानी का संघर्ष का समय बीत चुका था। उनकी बेटी दामाद दूसरे शहर में रहते थे और संपन्न थे। बेटी का विवाह भी उसके नाना करा गए थे। दादी मामी घर पर अकेले ही रहती थीं, पढ़ी लिखी थी नहीं, बस बीस की गिनती में माहिर थीं। पैसे भी बीस बीस की गड्डी बनाकर जमा करती थीं। उनकी गिनती भी एक बीसी, दो बीसी, तीन बीसी के रूप में होती थी। ज़मीन के लिए एक नौकर रखा था रघु। रघु ने ज़मीन में दो गायें पाल रखी थी। ज़मीन की आधी फसल और गाय का दूध बेचकर रघु का घर चल जाता था और फिर ऊंच नीच के लिए दादी मामी तो थी ही। बीस बीस जमा करके दादी मामी के पास काफ़ी पैसा इकट्ठा हो गया था, लेकिन उनकी दिनचर्या में कोई परिवर्तन नहीं आया था। दामाद और भाई अब भी उनसे अपने यहाँ चल के रहने की बातें करते तो वो साफ मना कर देती थी। वही सिंपल सा घर, वही खाना और तीन चार पुरानी परंतु साफ साड़ियाँ।
दिन भर मक्खी की तरह किसी न किसी काम में जुटी रहती। उनका घर उसी शहर में था जहाँ मुन्नी का मेडिकल कॉलेज था। मुन्नी तो उनकी सुंदरता की दीवानी थी। सोचती क्यों छोड़ा होगा पति ने? जहाँ दादी की दूसरी सगी, ममेरी, चचेरी, मौसेरी बहनें और भाभियाँ मुन्नी से पूछती, तोर बिहाव कब होई? अपन मन से करबे कि दाई दादा मन करही? कोनो संग मुंह काला करके भाग मत जाबे। तुम्हारी शादी कब होगी? खुद से करोगी कि माँ बाप करेंगे? किसी के साथ मुंह काला करके मत भाग जाना। कैसे बड़े थे कि वो आशीर्वाद के बदले ऐसी व्यंग वर्षा करते सिर्फ इसीलिए कि मुन्नी बहुत अच्छा पढ़ती थी और ज़िंदगी की दौड़ में सबको पीछे करके आगे बढ़ रही थी। वहीं ये दादी मामी पूछती, कैसी पढ़ाई चल रही है? खूब पढ़ो, खानदान का नाम रोशन करो, बड़ी डॉक्टर बन जाओगी तो अपनी दादी मामी को भूल तो नहीं जाओगी? मेरा इलाज करोगी ना बेटा? मुन्नी भी झुककर पैर छूती और आशीर्वाद मांगती कि वो उनके आशीर्वाद को पूरा कर सके। मुन्नी की वो प्यारी दादी मामी थी। मुन्नी अक्सर हर त्योहार पर उनसे मिलने चली जाती। इसी बहाने उनके त्योहार भी मन जाते थे और मुन्नी भी खीर पूरी खा लेती थी। मुन्नी और दादी मामी की अंतरंगता की खबर किसी को नहीं थी। एक दिन मुन्नी उनके यहाँ पहुंची तो उन्हें बड़ा परेशान पाया। पूछने पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा राज मुन्नी से शेयर किया और मुन्नी से वादा भी लिया कि वो किसी से भी नहीं कहेगी। वो झट से अंदर गई और एक थैली उठा लाई और मुन्नी से उसके अंदर रखे पैसे गिनने को कहा। इतने सारे पैसे देखकर मुन्नी की तो चीख निकल गई। रुपए सौ रुपये, पचास रुपये और बीस रुपये की गड्डियों में थे। सभी गड्डियों में बीस की संख्या में ही रुपए थे, क्योंकि दादी मामी को बीस तक ही गिनती आती थी। उसके बाद वो अटकने लगती थी, जैसे सौ सौ के बीस यानी दो हज़ार रुपये, पचास पचास के बीस यानी एक हज़ार रुपये। मुन्नी ने रुपयों को गिनते समय सौ सौ की गड्डियाँ बनाई। पूरे पैसे कुल मिलाकर साठ हज़ार में कुछ कम थे। मुन्नी ने ज़िंदगी में पहली बार इतने पैसे देखे थे। दादी मामी पैसों की गिनती से बड़ी प्रसन्न हुई और उन्होंने मुन्नी से अपने दिल में सालों से दबी इच्छा का जिक्र किया। पति के जाने के बाद से ही उनकी ठाकुर जी से एक ही शिकायत थी कि उनके साथ ही ऐसा क्यों हुआ, और इसलिए वो सीधे प्रभु के घर यानी चारों धामों में जाकर शिकायत करना चाहती थी। वो किसी त्योहार का दिन था और उनके भाई भी उनसे मिलने आने वाले थे। जब दादी मामी ने अपने भाइयों से अपनी इच्छा बताई तो भाई खुश हो गए। पहली बार बहन ने कुछ मांगा था। भाइयों ने उन्हें आश्वस्त किया कि वो किसी चीज़ की चिंता ना करें और अपना सामान बांध लें। जब कोई अच्छा ग्रुप चार धाम के लिए जा रहा होगा वो प्रबंध कर देंगे। मामी बड़ी खुश हुई कि भाई बेटे का फ़र्ज़ निभा रहे थे। लेकिन दादी मामी तो बड़ी स्वाभिमानी थी। वो तीर्थ से वापस आकर अपने जमा पैसों से भाइयों की पाई पाई चुका देने वाली थी। किसी का उधार सर पर रखकर वो उस दुनिया से नहीं जाना चाहती थी। उस दिन दादी मामी बड़ी खुश थी। उन्होंने मुन्नी को भी रात उनके पास रुकने की गुजारिश की, जो मुन्नी ने सहर्ष मान ली। दादी मामी को पहली बार उनकी सुरीली आवाज़ में गुनगुनाते सुना। रात को मसाले वाले आलू और पूड़ी दोनों ने मिलकर खाई।
दोनों सोने ही वाले थे कि ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आई। खोलने पर पाया कि उनका बटईदार रघु आया था। रात गए इतनी देर से रघु, वो भी सूजी आंखें और उतरा चेहरा। दादी मामी को देखकर तो मानो रघु की आंखों से आंसुओं की बरसात होने लगी। दादी ने उसे प्यार से बिठाया, पानी पिलाया, माँ की तरह सिर पर हाथ फेरा। उसके आंसू तो जैसे थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। दादी मामी के पूछने पर उसने बताया कि उसकी लड़की की शादी जिस लड़के से होने वाली थी, उसके पिता ने दहेज की मांग कर दी है और दहेज न मिलने पर शादी तोड़ देने की बात कही है। एक तो करेला, उस पर नीम चढ़ा। जहाँ तो कर्ज में डूबा रघु ले देकर किसी तरह विवाह निपटाने की सोच रहा था और अब दहेज की मांग। दादी मामी ने उसे ढाढ़स बंधाया और सुबह तक इंतज़ार करने को कहा। दादी मामी के छोटे भाई अपने ससुराल में रुके हुए थे। जाने से पहले जब बहन से मिलने आए तो हमेशा चुप रहने वाली बहन भाई का हाथ पकड़कर एक तरफ ले गई और कहा, अरे बावरे, मैं तो सिर्फ तुम तीनों का इम्तिहान ले रही थी। मैं कब चार धाम की यात्रा करने वाली हूँ? इन बूढ़ी हड्डियों में अब कहाँ दम है? मैं भला, मेरे मैं भली, मेरे ठाकुर जी भले। तुम लोगों ने हामी भर दी, मैंने चारों धामों की यात्रा कर ली, गंगा जी नहा ली। अब तो ठाकुर जी से यही प्रार्थना है कि चलते फिरते प्राण निकल जाएं। भाई तो हक्का बक्का रह गया। कल से तीनों भाइयों ने पता लगाना भी शुरू कर दिया था। उसने दादी मामी को बहुत समझाया, पर वो टस से मस नहीं हुई। भाई के जाने के बाद मुन्नी के सर पर हाथ रखकर बड़े प्यार से विदा किया और रघु का हाथ थाम सारे पैसों की गड्डी लेकर उसकी बेटी के विवाह का इंतज़ाम करने निकल पड़ी। मुन्नी तो जाने से पहले एक टक उस महान दादी को देखती रह गई। शायद यही सच्चा तीर्थ था। तो ये थी संगीता झा जी की कहानी मामी दादी। सुनने के लिए धन्यवाद।